Hello students, welcome to the official YouTube channel of Origin Coaching. स्वागत है आप सभी का आज के इस स्पेशल सेशन में। और आज मैं आप लोगों से कुछ महत्वपूर्ण बात करने जा रहा हूं। महत्वपूर्ण बात ये, पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि आज मैं आपका टीचर कम पेरेंट्स ज़्यादा हूं। आज मैं जो भी बात करूंगा टीचर से ज़्यादा एक पेरेंट्स की तरह आपसे बात करूंगा। और ये आपसे ये बात करना मेरे लिए बहुत ही ज़रूरी था। मैं कई दिनों से सोच रहा था कि इस विषय पर मैं आपसे बात करूं। थंबनेल देख के तो आपको समझ में आ गया होगा कि मैं किस मैटर पर बात करने जा रहा हूं। देखिए, ये अप्रैल मई का जो महीना होता है, लगभग सभी एग्ज़ाम के रिजल्ट निकलने का महीना होता है। आपके स्कूल के अलग-अलग बोर्ड के एग्ज़ाम डिक्लेयर हुए, सीबीएसई बोर्ड का एग्ज़ाम का रिजल्ट अभी रिसेंटली डिक्लेयर हुआ टेंथ और ट्वेल्थ बोर्ड का, आईआईटी जेई का भी रिजल्ट अभी कुछ दिनों पहले डिक्लेयर हुआ। तो यहाँ पर मैं आपको ये बता दूं कि रिजल्ट निकलने के बाद की जो स्थिति बनती है, कुछ स्टूडेंट्स सक्सेस होते हैं, कुछ स्टूडेंट जितना चाहते हैं उतने मार्क्स नहीं ला पाते, और डिफरेंट डिफरेंट तरह का सिचुएशन हमारे दिमाग में चलता है। देखिए, मैं सबसे पहले आपको ये बता दूं कि हमारा रिजल्ट सबसे ज़्यादा तुरंत यदि किसी को प्रभावित करता है वो हमारे पेरेंट्स को। पेरेंट्स नेचुरली बहुत एम्बिशियस होते हैं, हमारे लिए बहुत कुछ कर रहे होते हैं। और पेरेंट्स में विशेष रूप से मैं फादर पर, पिता पर बात करूं तो वो तो सबसे ज़्यादा एम्बिशियस होते हैं। यदि हमारे और पिता के बीच में माँ ना हो तब तो पूछिए मत। ये प्रैक्टिकल बात है, ये हर कोई महसूस करता है। उसका कारण है, पिता होने का मतलब ही होता है एम्बिशन। उनके अंदर महत्वाकांक्षा इतना भरा होता है कि वह अपने बच्चे पर वो सब चीज़ देखना चाहते हैं जो कहीं ना कहीं या तो उनसे मिस हो गया, उनसे चूक हो गया, या अपने से ज़्यादा हाइट के लिए वो सोचते हैं। और सोचना भी चाहिए, ये बहुत ज़रूरी भी है। लेकिन इस सोच का अपने बच्चे के साथ में जो कॉम्बिनेशन है, कहना चाहिए, जिस तरह के उनके अंदर में अंडरस्टैंडिंग है, इस बहुत शार्प डिफरेंस को थोड़ा समझना ज़रूरी है। और इसी बात पर मैं आपसे कुछ इंपॉर्टेंट डिस्कस आज करूंगा। देखिए, पिता का एम्बिशियस होना बहुत सही है, क्योंकि आप एक चीज़ हमेशा ध्यान में रखना कि जब तक पतंग का डोर किसी के हाथ में थामा गया है तभी तक पतंग हाइट में जाता है। यदि आप पतंग के डोर को काट दो तो पतंग फिर ऊपर नहीं जाता, वो नीचे गिरने लगता है। ये आप हर कोई ये बात को जानते हैं। इसलिए उनका एम्बिशियस होना ज़रूरी भी है, स्वाभाविक भी है। लेकिन इसके साथ में जो प्रैक्टिकल अप्रोच है, वो एक बहुत इंपॉर्टेंट बात होती है जो हमको समझना जरूरी है। देखिए, रिजल्ट जब हमारा आता है 95% यदि आपका आ गया तो आपको सुनने के मिलता है कि उसका 96% आया, तुमने कहाँ मिस कर दिया, तुम भी तो वैसे ही पढ़े थे, तुम भी तो वहीं पढ़ते थे। किसी का 85% आया तो 90% वाले का उसके सामने एग्जाम्पल है, किसी का 75% आया 80% वाले का उसके सामने एग्जाम्पल है, एंड सो ऑन। ये बहुत स्वाभाविक है। ये बात हम लोगों ने भी अपने स्टूडेंट लाइफ में फेस किया है और अभी आप लोग भी इस चीज़ को फेस कर रहे हो। लेकिन इस अंतर्द्वंद को समझना बहुत ज़रूरी है कि वास्तव में ये परसेंट के मायने क्या है। मैं आज 90, 95 प्लस स्कोर करने वाले सभी स्टूडेंट्स और पेरेंट्स को बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं कि उन्होंने बहुत अच्छा मार्क्स स्कोर किया। लेकिन जिन्होंने कम मार्क्स स्कोर किया, किसी कारण से उनके मार्क्स कम हो गए या इवन कुछ लोग एग्जाम में अच्छा नहीं कर पाए, फेल हो गए, तो यहाँ पर इस बात को मैं आपके साथ में शेयर करना चाहता हूँ कि ये जो आपके मार्क्स हैं, ये आपके जो मार्क्स हैं, इस मार्क्स से आप कितने प्रभावित होते हैं। हो सकता है 95 या 95 से ज़्यादा परसेंट लाने वाले स्टूडेंट्स उस नशे में आ जाएं कि मेरा 95% है, वह भी गलत है। और जिनका बहुत कम परसेंट आया हुआ है वो डिप्रेशन में आ जाएं, वह भी गलत है। एक्चुअल में भगवत गीता में भगवान कृष्ण का जो संदेश है, मध्यम मार्ग और समभाव से कार्य करना ही सफलता का सबसे बड़ा वजह बनता है लाइफ में। देखिए, मैं यदि अब पूरे इतिहास पर आपसे डिस्कस करूं तो अनगिनत एग्जाम्पल मैं आपको ऐसे बता सकता हूं जहां पर अपने स्टूडेंट लाइफ में या अपने एकेडमिक करियर में अच्छा नहीं कर पाने वाले स्टूडेंट फाइनली बहुत हाइट तक गए। तो क्या वजह था कि उनको ये लोअर क्लास के रिजल्ट ने इतना प्रभावित नहीं किया, ये will power उनके अंदर कहाँ से आया? इस बात को मैं बहुत डीपली आपको एक्सप्लेन करना चाहता हूँ कि जब किसी कारण से हमारा रिजल्ट खराब हो जाता है या जितना हम एक्सपेक्ट करते हैं उससे कम आ जाता है, उस पर भी हम निराश होते हैं, हताश होते हैं। ये हमारे फ्यूचर को कितना प्रभावित करता है और क्यों करता है, किन को करता है, ये जानना जरूरी है। कुछ लोग इससे निश्चित रूप से प्रभावित हो जाते हैं, कुछ लोग इसको इग्नोर करते हैं और आगे के लिए बढ़ जाते हैं। तो आज मैं आप सभी स्टूडेंट्स से डिस्कस करना चाहता हूं कि आप अपनी गलतियों से सीखें, लेकिन उससे इतना ज़्यादा प्रभावित ना हो कि आपका एक ब्राइट फ्यूचर जो आपका इंतजार कर रहा है वह अफेक्टेड हो जाए।
देखिए, मैं आपको यहाँ पर एक रियल स्टोरी शेयर करना चाहता हूँ, एक रियल स्टोरी आपके साथ में शेयर करना चाहता हूँ। ये कोई कहानी नहीं, हकीकत है। आपको मालूम है कि जब रेस होता है, दौड़ होता है, तो बहुत से पार्टिसिपेट उस रेस में भाग लेते हैं। 1987 में 1987 में इटली के रोम शहर में इंटरनेशनल एथलीट कंपटीशन हो रहा था, विश्व स्तरीय प्रतियोगिता हो रहा था। उसमें भारत के भी एक खिलाड़ी ने पार्टिसिपेट किया था 1500 रेस पर, उनका नाम था काश्मीरा सिंह। जब रेस स्टार्ट हुआ, 15 मीटर, 1500 मीटर के रेस में 4 राउंड लगाने होते हैं ट्रैक के। जैसे ही रेस, रेस स्टार्ट हुआ तो काश्मीरा सिंह सबसे पहले थे और बहुत देर तक वो फर्स्ट पोजीशन पर रहे। इवन कमेंटेटर लगभग उनका रिजल्ट डिक्लेयर कर रहे थे कि आज के रेस में गोल्ड मेडलिस्ट यही होने वाले हैं। लेकिन थोड़ी देर बाद, थोड़ी देर बाद उनके जस्ट पीछे का जो कॉम्पिटिटर था उनसे आगे निकल गया। अब उनका पूरा फोकस इस बात पर हो गया कि कोई मेरे से आगे निकल गया है। थोड़ी देर बाद एक और आगे निकल गया। अब उनका पूरा फोकस अपने फिनिशिंग लाइन पर नहीं बल्कि पीछे से आने वाले उन लोगों पर हो गया जो उनसे आगे बढ़ते जा रहे थे। फाइनली रेस का जो रिजल्ट हुआ वो ये हुआ कि काश्मीरा सिंह का फोर्टी, फोर्टी परसेंट उसमें पार्टिसिपेट किए थे और इनका पोजीशन रहा थर्टी एट, 38 पोजीशन पर ये रहे। और उस रेस में सोमालिया के आब्दी बिले, उस रेस में सोमालिया के आब्दी बिले ने गोल्ड मेडल प्राप्त किया। आज इतिहास में उन्हीं का नाम दर्ज है। ये मैं रियल स्टोरी आपको शेयर कर रहा हूं। इसका मतलब यह है कि इंपॉर्टेंट ये नहीं होता कि आपने शुरुआत कैसे किया था या रेस के बीच में आपका पोजीशन क्या था। इंपॉर्टेंट ये होता है कि आपने फिनिश कैसे किया। फिनिश करना इंपॉर्टेंट होता है। आप पूरे दुनिया के जितने भी सक्सेसफुल लोगों पर आप स्टडी कर लो, रिसर्च कर लो, वो दुनिया में इसलिए बहुत अच्छा कर पाए, इतिहास में इसलिए नाम लिखा पाए क्योंकि उन्होंने फिनिश बहुत अच्छा किया। चाहे वो अल्बर्ट आइंस्टाइन हो, चाहे थॉमस अल्वा एडिसन हो, इनका आप एकेडमिक रिकॉर्ड आप पढ़ेंगे, देखेंगे, आपने सुना होगा तो बहुत एवरेज, कई को कई का तो बिलो एवरेज था, लेकिन इन्होंने जो फिनिशिंग, फिनिशिंग लाइन को जो टच किया अपने लाइफ में, वो बहुत हाई लेवल पर था।
मैं तो कुछ डिस्कशन जनरली अपने सभी इस तरह के वीडियो में आपसे डिस्कस करता हूं, मेरे खुद के रोल मॉडल और जिनको मैं बहुत ज़्यादा मानता हूं, समझता हूं, पढ़ता हूं। आप गेस कर लिए होंगे, डॉक्टर apj abdul kalam. कलाम जी की स्टोरी भी कुछ इसी तरह की है, आप लोगों ने पढ़ा होगा, कई बार मैं और भी क्लास में कई बार शेयर करता हूं कि ये पायलट बनना चाहते थे और पायलट टेस्ट में ये failure हो गए। टेन कैंडिडेट्स, नाइन कैंडिडेट्स का सिलेक्शन होना था, इनका पोजीशन टेंथ नंबर का था, इनका पोजीशन टेंथ नंबर का था और ये उस एग्जाम में, उस टेस्ट में सक्सेस नहीं हो पाए। इवन उनके ऑटोबायोग्राफी में और बहुत से बुक्स में पढ़ने को मिलता है कि उस घटना के बाद इन्होंने अपने जीवन को समाप्त कर लेने तक का सोच लिया था, लेकिन आज कहानी आपके सामने है कि कलाम जी किस हाइट तक पहुंचे। तो एक ऐसा इंसान जो इतने डिप्रेशन से उठ के इस हाइट तक पहुंचे, आप इस, इस स्टोरी से समझ सकते हैं। इनका बहुत फेमस कोटेशन जो मैंने यहाँ पर मेंशन किया हुआ है, यदि आप असफल होते हैं तो कभी हार न माने, क्योंकि फेल का अर्थ है First Attempt In Learning. बहुत अच्छा डेफिनेशन उन्होंने फेल कर दिया, First Attempt In Learning. यदि आप किसी एग्जाम में, किसी भी कंपटीशन में फेल हो जाते हैं तो आपका फर्स्ट अटेम्प्ट है लर्निंग का, कि आप वहां से सीखते हो। फेल वो होते हैं जो उसे सीख नहीं पाते हैं। तो डियर स्टूडेंट्स, आज का इस स्पेशल सेशन आपसे स्पेशली इस तरह से मेरा बात करने का मेरा मकसद ये रहा, हर एग्जाम में अच्छा मार्क्स लाने का कोशिश करना है। मेरे इस वीडियो का अर्थ आप निगेटिव सेंस में ना ले लें। एक गिलास में आधा पानी भरा हुआ है तो आप ऐसा ना कह दें कि आधा खाली है, आप ये कहें कि आधा भरा हुआ है। पॉजिटिव सेंस में लें, इसका मतलब ये नहीं कि हमको किसी एग्जाम के लिए मार्क्स का कोई रोल नहीं है तो बस कुछ भी मार्क्स आ जाए, ऐसा मैं नहीं कहना चाह रहा हूं। हर प्रयास को अपना हंड्रेड परसेंट देने का कोशिश करिए, लेकिन यदि किसी कारण से आपका रिजल्ट आप जितना एक्सपेक्ट करते हैं उससे कम आ जाता है तो उससे ज़्यादा प्रभावित होने का ज़रूरत नहीं है। फाइनली आप अपने जीवन में जो लक्ष्य निर्धारित किए हैं, क्योंकि हर इंसान अपने जीवन में एक लक्ष्य निर्धारित करता है, और आपने जो लक्ष्य निर्धारित किया है यदि आप उस लक्ष्य को पा लेते हैं, आप सक्सेसफुल हो जाते हैं। रास्ते में जो अप्स एंड डाउन आते हैं वो ज़्यादा कैलकुलेट करने का नहीं होता, वो केवल सीखने का होता है। एक लंबी यात्रा पर हम हैं और सपोज हमारा, हमारी ट्रेन किसी स्टेशन पर लंबे समय तक इसलिए रुक गई क्योंकि आगे सिग्नल नहीं मिला था, किसी की ट्रेन जल्दी चली गई क्योंकि उसका सिग्नल क्लियर था। ये ये डिसाइड नहीं करता कि डेस्टिनेशन हमको मिलेगा कि नहीं। डेस्टिनेशन हमको मिलेगा, हमारा लक्ष्य हमको मिलेगा, हम कहीं थोड़ा ठहर गए, इसका मतलब ये नहीं कि हम लक्ष्य तक नहीं पहुंच सकते।
हम पहुंचेंगे। ये लाइफ का पार्ट है, वो चलते रहता है। और स्पेशली इस टाइम में जब रिजल्ट आता है तो बहुत से स्टूडेंट्स मेरे कांटेक्ट में होते हैं, बहुत से पेरेंट्स मेरे कांटेक्ट में होते हैं। तो मैं जब उस सिचुएशन को स्टडी करता हूँ तो कई बार मुझे बड़ी पीड़ा होती है कि कई लोगों को रिजल्ट इतना प्रभावित कर देता है, इतना प्रभावित कर देता है कि वो रीस्टैंड होने के कंडीशन में नहीं होते। ये बहुत गलत बात है कि आप फेल उसी दिन होते हैं जिस दिन आप दोबारा प्रयास करना बंद कर देते हैं, और जब तक आप प्रयास कर रहे हैं तो फेल जैसा कोई चीज़ लाइफ में होता ही नहीं है। फाइनली मैं आपको अंत में यह कहना चाहता हूं, जिनके भी टेंथ क्लास में, ट्वेल्थ क्लास में अभी रिजल्ट आया, कमज़ोर आया, पुअर आया, मैं चाहता हूं कि वो फ्यूचर में इतने प्रयास करें, इतना मेहनत करें, इतना बड़ा लक्ष्य निर्धारित करें और उस लक्ष्य को पाने का इतना प्रयास करें कि एक दिन आप उस हाइट में पहुंचो जिस दिन कोई आपसे टेंथ और ट्वेल्थ का या तो रिजल्ट पूछने का साहस ना करे या आपको बताने की आवश्यकता ना हो। आप अपने को इतना प्रूफ करो कि इस क्लास के रिजल्ट, इस इस क्लास के रिजल्ट किसी मायने के ना रहें, किसी का साहस ना हो कि आपसे पूछे कि आपका टेंथ क्लास में कितना रिजल्ट था, आपका ट्वेल्थ क्लास में क्या मार्क्स था, ये कोई पूछने का साहस ना करे आपसे या ज़रूरत ना समझे। तो मैं चाहता हूं कि मेरे क्लास का हर स्टूडेंट्स जो मेरी बात को सुन रहा है वो बिल्कुल अपने जीवन में एक बड़ा लक्ष्य निर्धारित करे, उसको पाने का पूरा प्रयास करे। लाइफ में छोटे-छोटे मुकाम पर यदि आप कुछ अच्छा नहीं कर पाते हो, कोई बड़ी बात नहीं होती। यदि मैं उन सक्सेसफुल लोगों का यदि यहाँ पर नाम गिनाना आपको स्टार्ट कर दूं जो एकेडमिक करियर में एवरेस्ट थे और किस हाइट तक गए, तो यह वीडियो 10 घंटे का हो सकता है। लेकिन आप सबको पता है, मेरा फाइनल मैसेज यही है कि आपको आज से ही एक नए लक्ष्य के लिए, एक नई शुरुआत के लिए आपको प्रयास करना है। मेरी शुभकामनाएं आपके साथ हैं, मैं हमेशा आपके साथ हूं और आप अपने लक्ष्य को पाइए, यही मेरी शुभकामनाएं हैं। Okay, wish you all the best, thank you.